16 अगस्त को उदयपुर में हुई चाकूबाजी की घटना में घायल स्टूडेंट की सोमवार को मौत हो गई। एमबी अस्पताल में भर्ती छात्र की दोपहर करीब तीन बजे तबीयत बिगड़ गई थी। इलाज के दौरान उसने दम तोड़ दिया। इसके बाद अस्पताल के बाहर भारी पुलिस जाब्ता तैनात कर दिया गया है। छात्र के शव को मॉर्चुरी में रखवाया गया है। छात्र की मौत के बाद अस्पताल के बाहर लोगों ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है और नारेबाजी कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि इलाज के नाम पर हमें क्यों पागल बनाते रहे। मौके पर तनाव की स्थिति देखते हुए प्रशासन का जब्ता तैनात हो गया है। Collector Arvind Poswal, SP Yogesh Goyal, SP Udaipur ग्रामीण फूल सिंह मीणा मौके पर मौजूद है। शहर में बाजार से लेकर विभिन्न चौराहों पर बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात किया गया है। अफवाहों से शहर को बचाने के लिए नेटबंदी भी बढ़ा दी गई है। 19 अगस्त की रात 10 बजे तक नेट बंद रहेगा। एमबी अस्पताल के चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात है। वारदात के दिन यहां बड़ी संख्या में भीड़ जुट गई थी। ऐसे में अस्पताल परिसर में उदयपुर एसपी योगेश गोयल और अन्य अधिकारी खुद सुरक्षा व्यवस्थाओं की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। सूरजपोल थाना क्षेत्र के भाटियानी चौटा स्थित आर्य समाज स्कूल के बाहर बीती 16 अगस्त को छात्रों में आपसी कहासुनी के बाद चाकूबाजी हो गई थी। दसवीं में पढ़ने वाले छात्र ने अपने सहपाठी पर चाकू से हमला कर दिया था। वारदात को अंजाम देकर वो मौके से फरार हो गया था। हमले में छात्र देवराज गंभीर रूप से घायल हो गया था। हमलावर छात्र का नाम अयान बताया गया था। घायल और हमलावर दोनों ही दसवीं कक्षा के छात्र हैं और आर्य समाज स्कूल में ही पढ़ते हैं। गृह राज्य मंत्री जवाहर सिंह बेढम ने कहा कि भजनलाल सरकार पीड़ित परिवार के साथ खड़ी है। सरकार अपराधियों के खिलाफ कानून सम्मत कार्रवाई करेगी। पुलिस प्रशासन पूरी तरह से है सतर्क है। सीएम भजनलाल खुद इस मामले की मॉनिटरिंग कर रहे हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।